नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे किरण के श्याम सामान्य ज्ञान के बारे में हम बात करेंगे। और ये जो किरण का पब्लिकेशन का जो बुक है gk का सामान्य ज्ञान का, ये वन लाइनर के फॉर्म में है, जैसे लूसेंट में लिखा हुआ है सेम उसी तरीके से यहाँ लिखा हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं किन किन टॉपिक को कवर किया जाएगा, लगभग सभी टॉपिक को कवर किया जाएगा और आज़ादी से लेके अभी तक के जितने करेंट टॉपिक है उनको भी कवर किया जाएगा। तो ये बुक बहुत ही मायने में बहुत अच्छे है, अच्छा बुक है ये, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। और इसका जो प्राइस है मैं बता देता हूँ, दो सौ उनचालीस रुपये यहाँ एम आर पी लिखा हुआ है, ये आपको लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसे ले सकते हैं, बहुत अच्छा बुक है। इसके पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से exam में काम आएगा। तो ये पीसीएस तक के exam में काम आ जाएगा, Railway, SSC, यूपीएससी के भी exam में के लिए भी ये उपयोगी बुक है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा बुक मुझे लगा यहाँ पे। जब लूसेंट आपने स्टडी कर लिया तो उसके बाद ये बुक तो बहुत अच्छा है, इससे आपका रिवीजन बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इसमें ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो कवर नहीं किया। देख सकते हैं हिस्ट्री के सभी टॉपिक यहाँ कवर किए गए हैं और यहाँ टॉपिक खोजना बहुत ज़्यादा आसान आसान है। लूसेंट में थोड़ा मुश्किल होता है टॉपिक खोजना, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं, थोड़ा अच्छे से आप देख सकते हैं, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। फिर विश्व का इतिहास आपको अलग से मिल जाएगा, जो कि SSC के exam में, Railway के exam में शायद ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। उसके बाद भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान, जो कि बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है, लूसेंट से भी अच्छे तरीके से इस बुक में कवर किया गया। कुछ टॉपिक आपको लूसेंट में अच्छे तरीके से देखने को मिल जाएंगे, कुछ टॉपिक आपको इस बुक से अच्छे तरीके से देखने को मिल जाएंगे। और एकदम सीक्वेंस में लिखा हुआ है, लाइन बाय लाइन भी है तो एकदम सीक्वेंस में लिखा हुआ है। कुछ भी आपको, आम, कुछ भी आपको अरेंज करके यहाँ सब लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ देखिए भारत के कुछ अन्य राज्यों का जो gk है यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे बिहार हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, उसके बाद हिमाचल प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, सभी जगह का यहाँ gk आपको देखने को मिलने वाला है। और एक यहाँ देखिए अर्थशास्त्र के से रिलेटेड आपको देखने को क्वेश्चन मिल जाएगा। सामान्य विज्ञान भी इसमें अच्छे तरीके से कवर किया गया। देखिए फिजिक्स हो गया, उसके बाद रसायन शास्त्र हो गया, केमिस्ट्री तो बहुत अच्छे तरीके से, इतने अच्छे तरीके से लूसेंट में कवर नहीं किया गया। तो कुछ टॉपिक आपको इसमें बहुत अच्छे देखने को मिलने वाले हैं, जैसे मध्यकालीन भारत आपको लूसेंट में अच्छे तरीके से देखने को मिलेगा, हिस्ट्री का कुछ टॉपिक आपको लूसेंट में अच्छे तरीके से देखने को मिलेगा, बट यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा। बट यहाँ पे बाकी सब टॉपिक अगर हम बात करें साइंस, जीव विज्ञान, ये सब तो अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है, ठीक है। देखिए जीव विज्ञान को कितने तरीकों में, कितने पार्ट में बांटा गया, वनस्पति विज्ञान, शरीर का जो विज्ञान होता है अलग होता है, जंतु विज्ञान, जीव विज्ञान, कृषि पशुपालन, परिस्थिति प्रदूषण। उसके बाद अगर आप देखेंगे साइंस और टेक भी इसमें अच्छे से तरीके से कवर किया गया है, कंप्यूटर भी अच्छे तरीके से कवर किया गया है। और यहाँ पे देखेंगे सामान्य ज्ञान, पुरस्कार, ये सभी अच्छे तरीके से यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। बाकी बुक से अच्छे तरीके से कवर किया गया। पुस्तक एवं लेखक है। और उसके बाद ये जो पब्लिकेशन है मेरे पास 2020 का पब्लिकेशन है, तो ये अपडेटेड है, ठीक है।
और यहाँ देखिए शब्द संक्षिप्त कुछ स्टैटिक gk का यहाँ पॉइंट दिया हुआ है। ऐसे तो स्टैटिक gk कुछ होता नहीं है, ज्योग्राफी ही होता है सब, बट स्टैटिक gk भी यहाँ कवर किया गया है। खेलकूद के कुछ क्वेश्चन कवर किए गए हैं। उसके बाद खेलकूद भी बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया है। बहुत अच्छा इसमें आप लोग को पढ़ने में मजा आने वाला है इस बुक से, मैं दिखाऊंगा। यहाँ देखिए हिस्ट्री का पहला टॉपिक कितने अच्छे तरीके से यहाँ टेबल बनाया गया है, ठीक है। इस टेबल से आपको याद करने में आसान होगा। जैसे भारत का इतिहास हो गया तो कौन सा काल पहले आया, हर एक चीज़ को यहाँ कवर किया गया। दिल्ली सल्तनत, राजपूत का शासन, अंग्रेज का शासन, मध्यकालीन भारत, सारा चीज़ यहाँ कवर किया गया है इस टेबल में। अब उसके बाद यहाँ देखिए महत्वपूर्ण इतिहास का जितना घटना है सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। पहले, पहले पेज पे इतिहास के कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट जितने भी अभी तक हिस्ट्री में हुए हैं सब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, अभी तक के मिल जाएंगे। जैसे उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियासठ तक के यहाँ इंपॉर्टेंट इवेंट लिखे हुए हैं, देखिएगा उन्नीस सौ छियासठ तक के इंपॉर्टेंट इवेंट लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से कुछ कुछ टॉपिक को तो बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है, टेबल बना बना के कवर किया गया है। तो मुझे लगता है कि ये बुक सभी के पास होना चाहिए, ठीक है। आप सभी के पास ये वाला बुक होना चाहिए क्योंकि मुझे तो बहुत अच्छा बुक लगा ये, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे देखिए यहाँ पे मैं आपको खेलकूद दिखाना चाहता हूँ, मैं केमिस्ट्री आपको दिखाना चाहता हूँ। इससे पहले आप देखिएगा आर्टिकल, आर्टिकल को देखिए कितने अच्छे तरीके से कवर किया है। ऐसे किसी भी बुक में ऐसे इस तरीके से कवर नहीं किया गया। देखिए जैसे भारत का संविधान एक नज़र में, तो यहाँ देखिए आर्टिकल वन से चार राज्य से संबंधित है और संघ से संबंधित है, तो उनको भाग एक में रखा गया। फिर नागरिक है सिटीजनशिप से पाँच से ग्यारह में रखा गया। ऐसे ही करके बाईस से पार्ट्स में, बाईस से पार्ट्स में भाग में बांटा गया है आर्टिकल को, तो बाईस भाग को यहाँ कवर किया गया। देखिएगा बाईस भाग को यहाँ कवर किया गया, ध्यान से देखिएगा बाईस भाग को कवर किया गया ना यहाँ पे, तो बाईस पार्ट को यहाँ कवर किया गया। भारतीय संविधान की अनुसूची, यहाँ पे अनुसूची को कवर किया गया है। उसके बाद यहाँ पे बारह अनुसूची होता है, तो बारह अनुसूची को देखिए टेबल बना के यहाँ कवर किया गया है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे भारत के प्रमुख पदाधिकारी मतलब राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष है, सब कुछ यहाँ अपडेटेड है। उनके बारे में कितना पेमेंट मिलता है, कितना एज होता है, कितना कौन सबसे ऊंचा कौन होता है, सबसे नीचा कौन होता है, सब कुछ यहाँ दिया हुआ है, ठीक है ना। तो एक सीक्वेंस में, ऐसे तो किसी भी बुक में मुझे नहीं दिखा कि किसी बुक में अरेंज किया गया। देखिए राष्ट्रपति के बारे में लिखा हुआ है, मुख्य न्यायाधीश के बारे में लिखा गया है, तो एक एक चीज़ आप बहुत अच्छे तरीके से समझने वाले हैं। फिर सूचना का अधिकार, ठीक है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि मैं इस बुक को बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। कौन सा आयोग का क्या काम होता है सबको टेबल में बना बना के यहाँ बताया गया है, तो बहुत अच्छा मुझे लगा ये चीज़। और इसके बाद महत्वपूर्ण शब्दावली अलग से दे दिया गया है, ठीक है।
भारत, स्वतंत्र भारत का मंत्रिमंडल जो था वो आपको बताया गया है। फिर विशेष राज्य का दर्जा किसको किसको मिला है, कब मिला, वो सब आपको यहाँ मिल जाएगा। तो बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे हिस्ट्री को मतलब सिविक्स को कवर किया गया है, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद देखिए टेबल कितने अच्छे तरीके से यहाँ बनाया गया है और भूगोल में भी देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ बताया गया। भूगोल को भी मुझे लगता है कि अच्छे तरीके से इन्होंने कवर किया है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं सभी टॉपिक को बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया। और भी मुझे एक पार्ट अच्छा लगा यहाँ पे, देखिए फिजिक्स में देखिए टेबल बना के फार्मूला लिखा हुआ है, तो ये मुझे अच्छा लगा। उसके बाद उसका सिंबल्स एसआई यूनिट लिखा हुआ है टेबल बना के, मात्रा के, और सभी चीज़ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको एक जगह मिल जाएंगे देखने को, जो कि बहुत अच्छा चीज़ है, ठीक है। आपको मिल जाएगा, ये भी gk मिल जाएगा, जो स्टेट का gk मिलता है वो भी अच्छे से देखने को मिल जाएगा, और स्टेट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी देखने को मिल जाएगा। चलिए आप खेलकूद वाले सेक्शन में चलते हैं। ये हड्डियों के बारे में वर्णन यहाँ देख सकते हैं टेबल बना के, तो ऐसा तो सब में देखने को मिलेगा आपको। अब अगर हम चले खेलकूद, जो बाकी बुक में मुझे उतना अच्छा तरीके से नहीं दिखता है, बट यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से लिखा हुआ है खेलकूद। चलिए देखते हैं खेलकूद। ये कंप्यूटर देख सकते हैं, कंप्यूटर भी मुझे लगता है कि ठीक ठाक लिखा हुआ है, ठीक है ना। कंप्यूटर भी यहाँ ठीक ठाक लिखा हुआ है, ठीक है। आगे अगर हम देखें खेलकूद, मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, काफ़ी क्वेश्चन खेलकूद से आते हैं और यहाँ पे खेलकूद को काफ़ी अच्छे तरीके से अरेंज किया है। विश्व में प्रथम महिला, ये तो लूसेंट में भी आपको देखने को मिल जाएगा, प्रथम अंतिम सब आपको लूसेंट में देखने को मिलने वाला है, बट कुछ तो बात है इस बुक में, ठीक है ना। देखिएगा कि खेलकूद यहाँ पे आपको क्रिकेट के बारे में सब चीज़ आपको देखने को मिलेगा। ट्रॉफी, कौन सा ट्रॉफी किससे संबंधित है, फिर यहाँ टेबल बनाया हुआ है कि क्रिकेट विश्व कप कौन जीता, cricket T twenty world cup कौन कौन अभी तक जीता, कहाँ होने वाला है, सारा कुछ आपको 2020 तक देखने को मिलेगा। जो भी अपडेट है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद फुटबॉल के बारे में देखने को मिल जाएगा। फिर 2018 फुटबॉल विश्व कप को भी यहाँ कवर किया गया है, कौन जीता, कैसे जीता, सब चीज़ आपको मिल जाएगा। जैसे अभी फ्रांस जीता, क्रोएशिया उप विजेता था, तो उसके बारे में भी इंपॉर्टेंट तथ्य आपको देखने को मिल जाएगा। फिर हॉकी के बारे में आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से इन्होंने आ, सभी गेम को अच्छे से कवर किया है। विश्व कप, टेनिस के बारे में कवर किया है। तो खेलकूद वाला सेक्शन मुझे अच्छा लगा इनका, ठीक है। क्राउन में भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो कुछ कुछ जो इन्होंने टेबल में अरेंज किया है और एक ही बुक में काफ़ी कुछ देने का इन्होंने जो कोशिश किया है वो मुझे अच्छा लगा इनका, ठीक है। तो आप इस बुक को कुल मिला के परचेज कर सकते हैं। सभी गेम को देख सकते हैं, अलग अलग अच्छे तरीके से यहाँ बांटा गया है। ओलंपिक को देखिए कि किसको कब स्वर्ण पदक मिला, कितना स्वर्ण पदक मिला, कब ओलंपिक हुआ, 2020 का ओलंपिक जापान में प्रस्तावित है, ये भी आपको बताया गया है। तो सब चीज़ आपको एक एक ही बुक में आपको सब चीज़ देखने को मिलने वाला है।
ठीक है, खेलकूद को बहुत अच्छे तरीके से कवर किया गया। और आज़ादी से अब तक, यहाँ देखिएगा, आज़ादी से अब तक आठ है केंद्र शासित शासित है प्रदेशों के राज्यपाल और मुख्यमंत्री। तो ये बिल्कुल अभी का अपडेट है 2020 में। आप लोगों को पता है कि 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश फिर से हो गया है, तो ये बिल्कुल अभी का अपडेट है। तो देख सकते हैं कितना सब चीज़ें अच्छे तरीके से इस बुक में अरेंज किया गया है। ऐसे मैं आप लोग को दिखा दूं, मेरे पास क्राउन का भी बुक है जिसका मैंने रिव्यू आप लोग को दे दिया है, NCERT का बुक है, ये भी बुक है मेरे पास। अब इन तीनों बुक में अंतर क्या है, इन तीनों बुक में से कौन सा, अगर हिस्ट्री आपको देखना है तो NCERT का हिस्ट्री अच्छा लिखा हुआ है और NCERT आपको एक बार देखना चाहिए, स्टडी करना चाहिए, मतलब NCERT नहीं लूसेंट को आपको एक बार देखना चाहिए। उसके बाद अगर कोई दूसरा बुक फॉलो करना चाहते हैं तो किरण को ले सकते हैं, किरण में आपको काफ़ी कुछ देखने को मिल जाएगा एक ही बुक में। तो आपके पास अगर दो बुक है तो इन दोनों बुक को ले सकते हैं। अगर आपको पतले बुक में जाना है तो क्राउन के पास जा सकते हैं, क्राउन भी ठीक ठाक लैंग्वेज में लिखा हुआ है, बट किरण आपको ज़्यादा मटेरियल दे देता है, ठीक है ना। तो किरण एक अच्छा बुक है जिससे आपको काफ़ी टॉपिक का रिवीजन अच्छा करवा देगा ये, और टॉपिक जो लिखे हैं सीक्वेंस में लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। तो फिलहाल इस बुक के बारे में इतना ही जानकारी है मेरे पास, तो इतना ही मैंने जितना भी जानकारी था वो आप लोग को दे दिया। इसके अलावा कोई डाउट होगा आप लोग को तो कमेंट करके मुझसे पूछिएगा। वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो ये वाला तो कमेंट करके आप लोग बताइएगा मुझे, ठीक है ना। और कोई डाउट होगा तो आप लोग बताएंगे और पूछेंगे, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलता हूं। और जाते जाते मैं आपको पेज नंबर बता दूं, यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है। पेज है आपका नौ सौ बानवे पेज है इस बुक में, ठीक है। तो ये बुक आप लोग परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो का यहीं पे ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.